नमस्कार दोस्तों, welcome to DSP pet trends. आज हम लोग एक बहुत शानदार बीटा पैर का ब्रीडिंग के बारे में देखते हैं। और ये वीडियो में मैं ऐसा सोचा कि सिर्फ ये पैर का ब्रीडिंग के बारे में डिस्कस ना करें कि और अलग कुछ डिस्कस करेंगे और अलग कुछ बात करेंगे और अलग दस आइडिया, अलग अलग दस पॉइंट्स में आपके साथ मैं डिस्कस करूँगा या शेयर करूँगा। ये देखिए, बीच बीच में ये पैर के बारे में भी हम लोग देखते हैं, क्योंकि जो Betta fish breeding के बारे में डिटेल्ड वीडियो ऑलरेडी डाल दिया हूँ, तो वो वीडियो का आ, लिंक ये वीडियो का डिस्क्रिप्शन में डालता हूँ। तो बीट, सिर्फ Betta fish breeding के बारे में देखना है तो उसमें देख सकते हैं। तो उसके अलावा भी कुछ बिगिनर्स को जो नया स्टार्ट करते हैं उनको अलग अलग डाउट्स आता है, तो वो अलग अलग डाउट्स के बारे में दस पॉइंट्स हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। ये देखिए, बहुत सुंदर पैर है, बहुत ब्यूटीफुल पैर है, मुझे बहुत पसंद आया। ये मेल जो है ना, इम्पोर्टेड मेल है। आ, ये Koi Galaxy Placard बोलते हैं। तो ये मेल को मैं एक नॉर्मल Dumbo Ear female के साथ मैं क्रॉस कर रहा हूँ। तो मोस्टली मेरा एक्सपेक्टेशन ये है कि आ, Koi गैलेक्सी निकलेगा इसका बच्चे, क्योंकि मोस्टली फादर जैसे ही निकलते हैं। आ, इसलिए मैं <clears throat> ये दोनों को क्रॉस करके देखते हैं इसका आउटकम कैसे निकलते हैं। वो भी मैं ये वीडियो का डिस्क्रिप्शन में डालूंगा बच्चे बड़े होने के बाद, क्योंकि अभी बच्चे अभी लगभग दो हफ्ते का ही है। और मैं <clears throat> ये प्लकार्ड मेल जो है ना, बहुत मुझे अग्रेसिव लगा, क्योंकि नॉर्मली प्लकार्ड वेराइटी है ना, नॉर्मली अग्रेसिव रहते हैं। और ये मेल का साइज़ काफ़ी अच्छा है, और इसलिए मैं फ़ीमेल भी थोड़ा स्ट्रॉन्ग और एकदम एक्टिव फीमेल मैं चूज़ किया, ताकि ये दोनों का पैर एकदम कॉम्पेटेबल रहेगा, ठीक है ना। और मैं एक दिन इसको एक कंटेनर में डाल के फ़िश टैंक में रखा हूँ, फिर एक दिन के बाद इसको अंदर रिलीज़ किया हूँ। फिर भी एक दूसरे मतलब अग्रेशन नहीं दिखा रहा था, एकदम शांत था। फिर भी अगर शांत होने के बाद भी हम इसको एक साथ में डाला ना, तो मेल बहुत अटैक कर रहा था फीमेल को, तो काफ़ी ज़्यादा अग्रेसिवली अटैक कर रहा था। मैं सोचा कि फ़ीमेल को मार डालेगा, तो ऐसा कुछ हुआ नहीं है। फिर भी अग्रेसिव था वो, कंटिन्यूस उसका अग्रेशन चालू था, उसका फिन्स वगैरह एकदम ब्रेक हो गया था। और ठीक है, हम लोग एक और दिन वेट करके देखते हैं, पूरा ट्वेंटी फोर आवर्स क्रॉस हो गया था, तो एक और दिन वेट करें करके मैं वेट किया। तो फीमेल अभी एक्टिव ही है, ज़्यादा अगर वीक होता है तो रिलीज़ कर देंगे, उसको निकाल देंगे, ऐसा मैं सोचा था। तो सरप्राइजली मैं नाइट में <coughs> छोड़ के गया था, तो अगला दिन मॉर्निंग में देखा तो ये अंडे ले हो गए, इसमें अंडे दे दिए फीमेल ने। और उसमें अनफॉर्चुनेटली क्या है, वो जो बेंडिंग होता है ना मेल फीमेल, वो मैं उसका वीडियो नहीं ले पाया, क्योंकि नाइट में छोड़ दिया था और सुबह में अर्ली मॉर्निंग देखा तो पूरा अंडा दे दिया, क्योंकि वो एग लेइंग प्रोसेस जो है ना वो लगभग एक घंटा, आधा घंटे से एक घंटे का ही प्रोसेस रहता है, तो वो मैंने मिस कर दिया। और पूरा अंडा ले होने के बाद मेल फीमेल को चेस कर रहा था, मतलब उसको भगा रहा था, वो नेस्ट के पास आने नहीं देगा। तो ऐसा कंटिन्यूस उसको भगाते रहता है, तो इसका मतलब कि एग लेइंग हो गया। तो एग लेइंग होने के बाद मैंने <clears throat> फीमेल को अलग किया है। तो ऐसा आपको भी अगर लगता है वो नेस्ट, बबल नेस्ट के पास फीमेल नहीं है तो उसको तुरंत ही हटा देना चाहिए। मेल कंटिन्यूस, क्योंकि उसको मारते रहेगा, क्योंकि फीमेल आके बबल नेस्ट में जो भी अंडे हैं वो सब खा जाएगी करके मेल उसको कंटिन्यूस भगाते रहेगा, ठीक है ना। और इसमें बीच बीच में ये पैर के बारे में भी, ये ब्रीडिंग के बारे में बात करेंगे। और मैं जैसे पहले बोला था वैसे कुछ अलग अलग पॉइंट्स के बारे में डिस्कस करते हैं। और सबसे पहला पॉइंट ये है कि Betta fish का लाइफ कितना होता है। नॉर्मली कोई भी Betta fish का, फाइटिंग फ़िश या Fighter fish का लाइफ स्पैन कितना होता है, तो थ्री टू फोर इयर्स होता है और ज़्यादा से ज़्यादा बोले तो फाइव इयर्स तक, पाँच साल तक रह सकता है कोई Betta fish. तो हम जितना केयर कर रहे हैं, पानी का कंडीशन क्या है, क्या हम उसको फूड दे रहे हैं, तो उसके हिसाब से फ़र्क पड़ेगा। और रेगुलर पानी क्लीन कर रहे हैं कि नहीं, वो सब फैक्टर की वजह से उसका लाइफ लाइफ स्पैन चेंज होता है, ठीक है ना। और नॉर्मली पकड़ लीजिए थ्री टू फाइव इयर्स तो कम से कम रहेगा, ठीक है। और उसके बाद दूसरा एक पॉइंट है, सेकंड पॉइंट में जाते हैं, आलमंड लीफ। ये जो इंडियन आलमंड लीफ बोलते हैं ना, जो बादाम का पेड़ का पत्ता है, वो आलमंड लीफ क्यों यूज़ करते हैं ब्रीडिंग के टाइम में, वो वो एक है। आलमंड लीफ क्या करता है, जो पीएच वैल्यू बोलते हैं ना पानी में, जो एसिडिक और बेसिक बोलते हैं, और वो पीएच वैल्यू को मेंटेन करता है या न्यूट्रल करता है, या Betta fish को जो रहने लायक कंडीशन बना के देता है, वो है। और ये आलमंड लीफ सबको यूज़ करना है कि नहीं, वो एक सवाल किसी को आता है, तो ऐसा ज़रूरत नहीं है। मान लीजिए आपका पानी अगर बहुत ज़्यादा ख़राब है, तो कोई मतलब सिटी में है, मेट्रो वाटर है, तो वो कंडीशन में ज़रूरत पड़ सकता है। बाकी जो नॉर्मल आप पाइप वाटर आप दो तीन दिन पकड़ के उसको सेव करेंगे, स्टोर करके रखते हैं, तो उस केस में आलमंड लीफ डालने का कोई ज़रूरत नहीं है। और तीसरा पॉइंट है age for breeding. What is the proper age for breeding? Betta fish breed करने का प्रॉपर एज क्या है? मैं <clears throat> मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस से बोलूँगा, मेल का proper age four to five months, चार से पाँच महीने में मेल पूरा रेडी हो जाएगा। फीमेल को एक महीना एक्स्ट्रा देना पड़ेगा ताकि उसमें अंडे का डेवलपमेंट होता है ऑटोमेटिक, तो और दे सकते हैं। मतलब चार से पाँच फीमेल के लिए, मेल के लिए तीन से चार महीना, ठीक है ना। और ये एज पकड़ के चलिए। और ये देखिए जो अंडे का मैंने एकदम क्लोजअप वीडियो लिया हूँ, तो ये बबल नेस्ट में कैसे चिपका हुआ रहता है वो सब हमको नज़र आएगा, ठीक है। और अंडे के ऊपर देखिए एक लेयर है, एक हल्का सा एक ग्लास जैसा लेयर है, एक जेली लेयर बोल सकते हैं। वो लेयर बबल के साथ चिपक जाता है, ठीक है ना। आप क्लियरली देख रहे होंगे, ठीक है। और फोर्थ पॉइंट है, आ, बीटा फिश में आ, फीमेल में अंडे कैसे डेवलप होते हैं, एग्स कैसे डेवलप होते हैं। मतलब ये सवाल है कि आ, मेल के साथ मेट होने के बाद अंडा डेवलप होता है या ऑटोमेटिक डेवलप होता है फीमेल को, ये क्वेश्चन है, ठीक है। और इसका आंसर है फीमेल में ऑटोमेटिक डेवलप होता है, वो मेल के साथ मेट करने के बाद अंडा डेवलप होता है ऐसा कोई ज़रूरत नहीं है। मतलब जन्म से वो फीमेल अकेला भी आप रखेंगे ना, उसमें ऑटोमेटिक एग्स डेवलप होते हैं। मेल के साथ मेट होने के बाद क्या है, वो एग्स जो है वो फर्टाइल होते हैं, वही एक बात है, ठीक है। और ये मेल देखिए बबल नेस्ट बढ़ाया है, ठीक है। मैंने फीमेल को जब बाहर उसको हटा दिया था उसके बाद पूरा केयर करता है मेल, ठीक है। और फिफ्थ पॉइंट है egg developing time after breeding. मतलब एक बार आपने ब्रीड कर दिया फीमेल को तो अगले बार ब्रीडिंग के लिए जो अंडे डेवलप होते हैं तो वो कितना टाइम लगता है उसमें, उसका मतलब वो एक से डेढ़ महीना टाइम लगता है। मान लीजिए एक बार अगर ब्रीडिंग कर दिया तो नेक्स्ट टाइम ब्रीडिंग के लिए उसको कम से कम फीमेल को एक से डेढ़ महीना टाइम देना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि खाली टाइम ही देना है, क्योंकि उसको हेल्दी फूड भी देना है, ठीक है, और उसको अच्छे से एनवायरनमेंट भी देना है। मतलब वाटर चेंजिंग प्रॉपरली, पानी चेंज करते रहो <clears throat> और उसका एनवायरनमेंट अच्छे से मेंटेन करो। ये सब करने से फीमेल का हेल्थ भी अच्छा रहेगा और उसका एग का जो ग्रोथ है वो भी अच्छा रहेगा और उसमें अंडे अच्छे से डेवलप होते हैं, ठीक है। और उसके बाद फिफ्थ सिक्स्थ पॉइंट है how to identify a female betta having eggs. मतलब फीमेल बीटा का पेट में अंडा है कि नहीं कैसे जानना है। ये देखिए एक पिक्चर में मैंने दिखाया, ठीक है। पेट में वाइट कलर का एक स्पॉट दिख रहा है, ठीक है। ऐसा सारे फीमेल में वाइट स्पॉट दिखता है, मतलब अंडे ट्रांसपेरेंट दिखते हैं, अंदर का अंडे है बाहर दिखते हैं। कोई कोई एकदम ब्राइट कलर फीमेल में वो नहीं दिखेगा, तो <clears throat> वो कैसे हम आइडेंटिफाई करना है, जो फीमेल Betta fish का पेट में एक जो स्पॉट रहता है ना, जिसमें वो फोटी वगैरह करता है, तो वो स्पॉट है ना वाइट कलर हो जाएगा और थोड़ा बाहर निकला हुआ दिखेगा आपको, ठीक है। उससे आपको पता चल जाएगा वो फीमेल है, वो एग लेइंग के लिए रेडी है, ठीक है। वो पॉइंट से आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। मोस्टली अंडे दिख जाएंगे 95% ब्रीड में, 95% वेराइटी में, ठीक है। अंडे हैं अंदर करके दिख जाएगा, नहीं तो उसका पेट है ना वो बड़ा रहता है, उसका बेली जो है वो थोड़ा मोटा रहेगा, उससे पता चलेगा, ठीक है। और सेवन्थ पॉइंट है, अंडा देने के बाद फीमेल को कब बाहर निकालना है, ठीक है। एग लेइंग हो गया और मेल उसको जब चेस कर रहा है ना, उसको मतलब भगा रहा है, फीमेल को नेस्ट में आने नहीं दे रहा है फिर से, उसका मतलब मेटिंग ख़त्म हो गया, एग लेइंग भी ख़त्म हो गया, तो फीमेल का वहाँ पे कोई काम नहीं है। तो फीमेल को तुरंत निकाल देना अच्छा है, क्योंकि मेल कंटिन्यूस को भगा भगा के उसको मार डालेगा और फीमेल उसमें मरने का चांसेस ज़्यादा है, ठीक है। क्योंकि हम एक छोटा सा स्पेस में ब्रीड कर रहे हैं तो उसमें मेल उसको रहने नहीं देगा, कंटिन्यूस उसको मारता रहेगा, ठीक है। और नेक्स्ट पॉइंट हम डिस्कस करते हैं। ये देखिए, ये वीडियो में मैंने थोड़ा काफ़ी कोशिश किया हूँ कि स्लो मोशन भी किया हूँ और अपना जो मैक्रो लेंस बोलते हैं ना, वो यूज़ करके भी शूट किया हूँ। तो आपका फीडबैक क्या है इसके वीडियो के ऊपर, कमेंट क्या है, वो सब थोड़ा मुझे फीडबैक दे दीजिए, ठीक है। और नेक्स्ट वीडियो में और इम्प्रूव करना है तो और अच्छे से इम्प्रूव करते हैं, ठीक है। और अपना चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करना मत भूलना। और ये जो आपका जो छोटा सा सपोर्ट है वो हमको काफ़ी एनकरेजमेंट देगा और आगे बढ़ने के लिए, और हमको काफ़ी मदद करेगा, ठीक है। और ये फ़िश फ्राइज हैच हो गए और ये स्विमिंग अच्छे से कर रहे हैं। अभी लगभग <clears throat> दो दिन हुआ हैच होने के बाद, ठीक है। और ब्रीडिंग के बाद मेल Betta fish को आ, कब बाहर निकालना है, तो वो एक एट्थ पॉइंट है। शुरू से लेके एग लेइंग के बाद और बच्चे अच्छे से स्विमिंग सीख जाते हैं तब तक मेल पूरा केयर करता है। उसके बाद भी अगर आप छोड़ेंगे ना, वो पूरा केयर करेगा। तो मेल का काम उतना काफ़ी लंबा रहता है, लेकिन जितना ज़रूरत है उतना ही रखना है। मतलब ज़रूरत कितना है, आठ से दस दिन ज़रूरत है, क्योंकि आठ से दस दिन में बच्चे का बॉडी में फुल ग्रोथ हो जाएगा और स्विमिंग अच्छे से सीख लेगा। उसके बाद मेल को उधर रखने का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पूरा केयर लेगा और प्रॉपरली वो खाना वगैरह नहीं लेगा मेल, तो उसका खुद का हेल्थ ख़राब हो सकता है, ठीक है। इसलिए जब फीड लेना चालू कर देते हैं बच्चे, और वो टाइम में मेल को निकाल देना है, मतलब स्विमिंग अच्छे से सीख लिया तो निकाल देना है, मतलब आठ से दस दिन पकड़ लीजिए। ये देखिए, मैंने इन्फ्यूसोरिया कल्चर मैंने किया है, मेरे घर में हमेशा रहता है इन्फ्यूसोरिया, क्योंकि ये कभी क्रैश नहीं होता है, अच्छे से मेंटेन किया तो रहेगा। मैं इसको सिरिंज से दस से पंद्रह एम एल लिया है, ये पचास एम एल का सिरिंज है, ठीक है। और ये हैच होने के बाद, अंडे से हैच हो गए बच्चे, उसके बाद चार दिन के बाद का वीडियो है, ठीक है। इसमें मैंने इन्फ्यूसोरिया डायरेक्ट सिरिंज में लेके बच्चे को फीड कर दिया, ठीक है। और बच्चे का अभी ग्रोथ बहुत अच्छा है और स्विमिंग अच्छे से कर रहे हैं और हेल्दी भी है। और जो इन्फ्यूसोरिया मैं फीड कर रहा हूँ सिरिंज से, वो फीड ले रहे हैं। तो ये इन्फ्यूसोरिया चार दिन से लेके दस दिन का टाइम है ना, वो टाइम में ये इन्फ्यूसोरिया काफ़ी ज़रूरी है, वो फीड कर रहे हैं। तो उसके बाद दस दिन के बाद हम ब्राइन श्रिम्प में जा सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद how many days breeding pair to be conditioned. अगर ब्रीडिंग के लिए कोई भी पेयर आप खरीद रहे हैं, सो आप कोई भी फार्म से या आ, कोई भी दुकान से खरीद रहे हैं, तो उसको कंडीशन करने के लिए कितना टाइम चाहिए, मतलब कितना टाइम तक उसको कंडीशन करना है ब्रीडिंग के लिए। तो अच्छे से लाइव फीड वगैरह दे के, तो अच्छे से पानी वगैरह मेंटेन करके, तो एक से डेढ़ महीना कम से कम लगेगा, क्योंकि उसमें जल्दबाजी नहीं करना है। दोनों का हेल्थ कंडीशन बहुत अच्छा रहने से फिर उसका जो ब्रीडिंग रिजल्ट है वो परफेक्ट आएगा, हंड्रेड परसेंट आएगा। उसमें फेल होने का चांसेस बहुत कम है, ठीक है। उसमें कम से कम एक से डेढ़ महीना टाइम देना है, ठीक है। उसमें पूरा एग्स भी काफ़ी डेवलप होते हैं फीमेल में, और मेल भी काफ़ी एक्टिव और अलर्ट रहेगा, ठीक है। उतना टाइम हमको कंपलसरी देना पड़ेगा, ठीक है। और नेक्स्ट आप देख रहे हैं इसमें ये सब इन्फ्यूसोरिया खा रहे हैं, छोटे छोटे जो है इन्फ्यूसोरिया है वो खा रहे हैं। तो इसमें जो एडवांटेज क्या है, जो मैंने ब्रीड किया है वो टैंक में मैंने ये लकी बैम्बू यूज़ किया हूँ उसमें, तो उसमें क्या पहले से इन्फ्यूसोरिया डेवलप हो जाता है, टैंक में खुद इन्फ्यूसोरिया रहेगा, ठीक है। What are the healthy food for breeding pairs. मान लीजिए आप ब्रीडिंग पेयर रेडी कर रहे हैं या हमेशा आप रखते हो कोई अडल्ट पेयर्स ब्रीडिंग पर्पज़ के लिए, तो हेल्दी फूड ये बोलते हैं कि लाइव फूड ही हेल्दी फूड होता है Betta fish के लिए, क्योंकि Betta fish काफ़ी पसंद करते हैं। जो ब्राइन श्रिम्प हो गया और मस्कीटो लार्वा हो गया और मिच फ्लाई लार्वा हो गया। मिच फ्लाई लार्वा बोले तो मैं ये वीडियो डाला हूँ, अपना पुराना वीडियो उसमें मिल सकता है मिच फ्लाई लार्वा क्या होता है, वो भी एक मच्छर जैसा है, ठीक है। और ब्लड वॉर्म्स है और ट्यूबिफिक्स वॉर्म्स है, वो सब हम दे सकते हैं इसको लाइव फीड के लिए। अगर ये लाइव फीड आपके एरिया में नहीं मिल रहा है, आप नहीं परचेस कर पा रहे, तो बेटर है कि ड्राई वॉर्म्स होता है, ट्यूबिफिक्स वॉर्म्स, ड्राई वॉर्म्स होते हैं, तो वो वाला वॉर्म्स आप दे सकते हैं। थोड़ा उसको कम से कम आ, उसको प्रोटीन वाला फूड रहेगा तो ब्रीडिंग में अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, ठीक है। ओके फ्रेंड्स, ये हमारा जो वीडियो को यूज़फुल और हेल्पफुल रहा होगा, और इसलिए मैं ये वीडियो थोड़ा हटके अलग से बनाने के लिए सोचा है, क्योंकि रेगुलर हम ब्रीडिंग इन्फॉर्मेशन तो देते ही हैं, उसके अलावा भी कुछ और इन्फॉर्मेशन देना था जो फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस रहता है, तो उसमें से हमको डिस्कस करना था, इसलिए थैंक यू फ्रेंड्स. ज़रूर अपना चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you, bye, take care.